Hello everyone, welcome to our YouTube channel once again. तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुश खुशखबरी है। uh, जो भी कैंडिडेट्स डिफेंस में जाना चाहते हैं, uh, विशेषकर uh, महिलाएं, फीमेल्स, फीमेल कैंडिडेट, क्योंकि national defence academy ने NDA और Naval Academy एग्जामिनेशन एग्ज़ाम होता है, जो एंट्री है उसमें फीमेल्स को भी एंट्री, वुमेन की भी एंट्री अलाउड कर दी गई है, ठीक है। यूपी यूपीएससी की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया है, इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन आ गया है। आ, हम आपको बता देते हैं कि आ, इसके जून मंथ जून महीने में क्या हुआ था, अप्लाई हुआ था, लेकिन जब सिर्फ मेल कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करते आ रहे थे बरसों से, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद इसमें फ़ीमेल को भी एंट्री मिल गई है जो NDA में है। और उसके बाद इन्होंने फिर से मौका दिया है, लिंक ओपन किया है फीमेल्स कैंडिडेट को लेकर, ठीक है। फीमेल्स कैंडिडेट्स के बहुत ही सारे डाउट्स आ रहे थे कि हम कब अप्लाई होगा, आ, क्या होगा, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से हम एक एक स्टेप समझने वाले हैं, ठीक है। अप्लाई डेट, एज, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एग्ज़ाम डेट क्या होगी, फिज़िकल मेडिकल कैसा होगा, सिलेबस, एग्ज़ाम पैटर्न, ठीक है। क्योंकि ये फर्स्ट टाइम फीमेल्स कैंडिडेट के लिए एंट्री खोली गई है यूपीएससी के द्वारा, तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है, ठीक है। आपने और भी वीडियो देखी होगी यूट्यूब पर, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आपको एक एक स्टेप समझने को मिलेगा, ठीक है। वीडियो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप लास्ट तक वीडियो देखिए, तब अगर अच्छा लगेगा तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि अगर एक भी पॉइंट मिस कर दिया तो आप आ, मतलब कुछ भी मिस कर सकते हैं, क्योंकि एक पॉइंट आपको लास्ट तक ले सकता है, ठीक है। चले हम नोटिफिकेशन की तरफ, और उनको मैं बता देता हूँ जो अभी अप्लाई नहीं कर सकते, उनके ओवरेज हो गए हैं या कुछ हो गया है, वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इंफॉर्मेशन अवेयरनेस, क्योंकि अवेयरनेस की कमी है इंडिया में, तो अवेयरनेस सभी के पास पहुँचेगी इसके फॉर्म, क्योंकि इसकी एज बहुत ही आ, कम एज के एनडी में एंट्री होती है, तो सभी के पास स्मार्टफोन नहीं होता, तो उसकी वजह से कई एस्पायरेंट्स रह जाते हैं। तो आ, मैं चाहता हूँ कि सभी एस्पिरेंट कोई भी ना रहे, सभी इस एग्ज़ाम में अपेयर हो, ठीक है। So without without wasting any further time let's start today's video, ठीक है। सबसे पहले हम तीन चार नोटिफिकेशन इसमें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले ये नोटिफिकेशन देख लीजिए आप, चौबीस सितंबर 2021 वाला कोरिगंडम। कोरिगंडम क्या होता है कि इसमें ऐड किया है ना नोटिफि कौन सा नोटिफिकेशन नंबर, नोटिस अपना ये देख लीजिए एनडी सेकंड वाला ये नोटिस हम दिखाएंगे जो कि जून जून जुलाई में आपका पब्लिश्ड हुआ था। आपका पब्लिश हुआ था ये आपका जुलाई जून मंथ में। कब हुआ था? नौ छः दो हज़ार इक्कीस। Sourcing application for national application for national defence academy एग्जामिनेशन 2021 का एग्ज़ाम। हम आपको बता देंगे दो बार एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है साल में। दोनों वीडियो के लिंक हम डाल देंगे जो कि एनडी के ऊपर हमने बनाई है, वो डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं बाद में। उसके बाद चलते हैं इस नोटिफिकेशन की तरफ। कहता है in compliance with the honourable Supreme Court of India interim direction permitting women candidates. क्या किया उन्होंने, डायरेक्शन दी कि परमिट करना चाहिए women candidates to take part in the National Defence Academy and Naval Academy examination 2021, ठीक है। आ, कि इनको इनका take part in the National Defence Academy और किसमें हिस्सा लेना चाहिए आ, इन दोनों एग्ज़ाम में। बाइट्स ऑर्डर डेटर अठारह आठ दो हज़ार इक्कीस को अगस्त में इन्होंने ये ऑर्डर निकाला था। फाइल्ड किसने की थी ये, Kush Kalra versus Union of India and others, इसके खिलाफ इनका केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में। The Union Public Service Commission that is UPSC has decided to open the online portal, very important, online portal decide किया गया। यूपीएससी ने क्या डिसाइड किया कि हम ऑनलाइन पोर्टल खोलेंगे, एप्लीकेशन ऑन इट्स वेबसाइट, अपनी वेबसाइट पर, दैट इज़ यूपीएससी डॉट, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप साइबर कैफ़े से अप्लाई कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या टाइप करना पड़ेगा, यूपीएससी ऑनलाइन डॉट एन। अभी अभी जस्ट वीडियो को छोड़ के यूपीएससी पर चले जाना आप, अच्छा नहीं होगा क्योंकि बात कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। ये हो गया। फॉर आप एक पॉइंट को नोट भी कर सकते हैं, for this examination to enable the unmarried women candidates. क्या अनमैरिड, मैरिड नहीं होनी चाहिए, आप अनमैरिड वुमेन कैंडिडेट के लिए एंट्री खोली है। Only who are otherwise eligible in terms of, कौन कौन सी आप एलिजिबल होने चाहिए, eligible in terms of nationality, nationality, age, marital status, education qualification etcetera, इसमें आप एलिजिबल होने चाहिए तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो और इसमें एंट्री में, ठीक है। हम आपको बता देंगे एनडीए में आपको परमानेंट कमीशन मिलेगा, Indian Air Force as a officer serve करने का मौका मिलेगा, ठीक है। पर the notice said notification number, then उन्होंने फिर से बता दिया कि जो नोटिफि हम नोटिफिकेशन बताएंगे आपको नेशनलिटी, एज, मार्शल, सब कुछ date of birth A to Z बताएंगे, विच वाज पब्लिश्ड ऑन, ठीक है, is currently on the available on the commission. Physical standards and number of vacancies, जो कि आपका फिजिकल स्टैंडर्ड होगा, physical age, sorry height, weight, chest जो भी होगा वो, एंड नंबर ऑफ और वैकेंसी कितनी होगी फॉर वुमेन कैंडिडेट्स, वो आपको नोटिफाइड सेपरेटली, जब आ, अलग से इसका नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता देंगे, उसका नोटिफिकेशन अलग से आएगा from the Government of India, Ministry of Defence से जब भी इन, इनको क्लियरेंस मिलती है इसके रिगार्डिंग, तो ये आपका जहाँ पे अपलोड कर देंगे। The application will remain open for candidates from very important point कि आपका कब कब से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, चौबीस सितंबर से लेकर twenty fourth September two thousand twenty two, eighth October two thousand twenty till छः पी एम, शाम के छः बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आठ लास्ट डेट को नहीं आपने वेट करना है। अगर आप सीरियस हो इस एग्ज़ाम को लेकर तो आपको अभी अप्लाई कर देना है। देन उसके बाद इन्होंने क्या बताया है, notification will be accepted beyond the prescribed last date. कोई भी लास्ट डेट के आगे इसका नोटिफिकेशन नहीं अलाउड किया जाएगा, सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म अलाउड नहीं किया जाएगा। Women candidates are not required to pay, very मतलब अच्छी न्यूज़ है, women candidate not required to pay fee for their application form. आपको कोई भी फीस फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है। क्या रहने वाला है आपका? फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला, कोई भी फीस नहीं लगेगी इसके इसके एग्ज़ाम के लिए। हम आपको बता दें फिर से कि कोई भी फ़ीस लगने वाली नहीं है, आपको डरना नहीं है कि हमारी इतनी फ़ीस होगी, क्योंकि आजकल पाँच सौ पाँच सौ हज़ार हज़ार लग रहा है कोई भी एग्ज़ाम में बैठने के लिए, तो इसमें कोई भी फीस नहीं, आपकी अच्छी बात है। The admission of the women candidate and application will be remain provisional and respect to the final outcome of that BP and such other orders may pass by the homeless action by the government of। कोई भी इसके रिगार्डिंग आएगा तो वो गवर्नमेंट के द्वारा कर दिया जाएगा एडमिशन ऑफ वुमेन, ठीक है। ये तो हो गया आपका कोरिगेंडम की आपकी कब कब से अप्लाई है, क्यों इसमें आपकी आ, कुछ डाउट्स क्लियर हो ही होंगे, ठीक है। अभी हमने आ, जाना है एक और सेकंड नोटिफिकेशन की तरफ से कि आपकी क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एज क्या रहने वाली है, इसके ऊपर अभी हम जाएंगे, ठीक है। अभी हम आ गए हैं उस मेन नोटिफिकेशन की तरफ से जो कि आपका जून मंथ में पब्लिश्ड हुआ था, ठीक है। आ, हम एलिजिबिलिटी देखेंगे, सब कुछ देखेंगे। इसमें आ, जो जो आपको नोटिफिकेशन चाहिए होगा आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, वही मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, अदरवाइज़ मैं इतने सारे नोटिफिकेशन नहीं डाल सकता। डिस्क्रिप्शन में है जहाँ पे आप देख सकते हो कैसे अप्लाई करना है कैसे नहीं, इन्होंने सब कुछ आपका बताया, ठीक है। उसकी रजिस्ट्रेशन जून महीने में हुई थी, जून महीने में हुई थी। आपको एडमिट कार्ड थ्री वीक्स, तीन हफ्ते पहले आपको एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। उसके बाद हम बता दें कि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है एग्ज़ाम में रॉन्ग आंसर के लिए। ब्लैक बॉल पेन, आपको काला पेन लेके जाना है एग्ज़ाम में बैठने के लिए। आपको इंस्ट्रक्शन अच्छे से पढ़ लेनी है। टेलीफोन नंबर भी दिए है इन्होंने जहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं कोई भी क्वेरीज के लिए, अदरवाइज़ हमें आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद देन उसके बाद ये तो उनका है। इसमें हम आपके सेंटर्स आप जहाँ से आप पढ़ सकते हो, आप वीडियो को पॉज कीजिए और वीडियो को पॉज करने के बाद आप जहाँ से सेंटर पढ़ सकते हो, ये है आपके सभी सेंटर्स। आपको मौका मिलेगा सेंटर्स में, आपको ऑप्शन मिलेंगे, प्रेफरेंस बनी होगी, वहीं के आपको सेंटर आउट होगा एग्ज़ाम में बैठने का। आपका ये चेंज नहीं होगा कि हमने ये, ठीक है। नेशनलिटी आप क्या होने चाहिए, सिटीज़न ऑफ इंडिया के होने चाहिए या नेपाल के भी हो सकते हैं, जहाँ पे आप पढ़ सकते हो, ठीक है। Citizen nationality candidate must be unmarried and must be, ठीक है, अनमैरिड होने चाहिए। उसके बाद हम अभी अनमैरिड अनमैरिड ही है, ठीक है। आपको सेकंड आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या रहने वाली है, आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए सेकंड अक्टूबर 2003 के बीच, not later than first January दो हज़ार दो हज़ार तीन और दो हज़ार छः के बीच, दो हज़ार तीन के बीच और दो हज़ार छः के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। फिर से बता दें कि तीन और छः के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। आ, अगर आप इसके लिए नहीं हो तो वीडियो को शेयर करना, क्योंकि सभी के पास ये पहुंचनी चाहिए वीडियो। मेरे हिसाब से हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है। देन उसके बाद हम अभी क्वालिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं। क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए for be army wing and naval defence, army और army of naval defence academy के लिए आपकी कितनी होनी चाहिए, आप सिर्फ ट्वेल्थ पास होने चाहिए, कोई भी स्ट्रीम हो चलेगा, ट्वेल्थ इक्विवेलेंट जो भी कुछ किया है आपने ट्वेल्थ होनी चाहिए। Air force and naval wings of national defence academy, naval air force और नेवी के लिए आपका फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स होना चाहिए, ten plus two pattern of speech, ठीक है, ये आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स होना चाहिए, पीसीएम होना चाहिए आपका चलेगा। For appearing the twelfth class and twelfth school examination can also, जो कैंडिडेट्स अभी ट्वेल्थ क्लास में है वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि अपेयरिंग है ट्वेल्थ में, ये भी अच्छी बात है। इलेवन ट्वेल्थ नहीं कर सकते, ट्वेल्थ वाले कर सकते हैं। अगर आपकी ट्वेल्थ अभी क्लियर नहीं हुआ है, कोई भी लड़की है तो वो जहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें इस नोटिफिकेशन में यही था कि क्या क्या एज क्राइटेरिया रहने वाला है। अब हम एग्ज़ाम डेट और सिलेबस की तरफ बढ़ते हैं। किस पर एग्ज़ाम डेट और सिलेबस अभी हम देख लेते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है। इसके रिगार्डिंग भी नोटिफिकेशन आ चुका है। Rescheduling of the NDA and N exam, इसका पहले आपका पाँच सितंबर को होने वाला था। पढ़ लेते हैं पूरा notification. After taking into account various aspects of prevailing scenario, the UPSC has decided to conduct the NDA and NA exam on चौदह नवंबर को। आपका एग्ज़ाम कब होगा? चौदह नवंबर को होगा। सभी मेल फीमेल कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम चौदह नवंबर को होगा। इंस्टेड ऑफ आपका आ, कब आपका आ, पहले कब कंडक्ट करवाना था? पाँच सितंबर को आज आपका एग्ज़ाम हो जाना था with already scheduled combined defence services, ठीक है। सी डी एस का भी तब भी एग्ज़ाम था पाँच सितंबर को, तो इन्होंने बताया कि इसका एग्ज़ाम कब होना था, पाँच सितंबर को। इस यही कारण था कि इसमें फीमेल्स कैंडिडेट रह जाती, अगर इनका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता तो इसके ऊपर पाबंदी थी तब तक कि इसका आपका रिजल्ट नहीं आप सॉरी इसका फैसला नहीं, वर्डिक्ट नहीं आ जाती, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम कब होगा? चौदह नवंबर को। याद रखें चौदह नवंबर को आपका एग्ज़ाम होगा। इसके कितने सेंटर है आपके अक्रॉस द कंट्री? पचहत्तर सेवेंटी फाइव सेंटर्स है।
Therefore the candidates who already applied are given the option to change their centers if there is a desire. The uh, कहता है कि if they so desire, अगर आपने चेंज करना है अपना एग्जामिनेशन सेंटर तो आप वो भी करते हैं अगर आप चाहना चाहते हो। That is applying for the exam will have the option to choose the center from the पचहत्तर सेंटर में से आपको ऑप्शन मिलेंगे कि आपको क्या कौन कौन सा सेंटर चूज़ करना है, वहाँ से आप सेंटर चूज़ कर सकते हैं कि हमें वही चूज़ करना सेंटर जो कि आपका नज़दीक में रहने वाला है, ठीक है। अभी हम हमारा रह गया एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में, ठीक है। अभी हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अभी हम डिस्कस करने वाले हैं exam syllabus, exam syllabus sorry exam pattern and syllabus के बारे में है कि कैसा कैसा एग्ज़ाम रहने वाला है। एक और फिर से हम बता दें कि आप कमेंट में पूछना कि कौन सा आपको नोटिफिकेशन चाहिए, हम वही प्रोवाइड कर देंगे, अदरवाइज़ हम चारों नोटिफिकेशन का आपका लिंक प्रोवाइड कर देंगे। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहने वाली है। The subject of the written examination, the time allotted, maximum marks allotted to each subject will be as follows. Subject कौन कौन सा रहने वाला है? सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स से आपको ढाई घंटे टाइम मिलेगा, टू एंड हाफ आवर्स टाइम, तीन सौ मार्क्स, थ्री हंड्रेड मार्क्स आपके मैथमेटिक्स से होने वाले हैं। उसके बाद general ability test two and इसके भी सेम ढाई घंटे मिलने वाले हैं, इसके मार्क्स होंगे छः सौ, कितने होंगे? सिक्स हंड्रेड मार्क्स होंगे आपके। टोटल आपके रहने वाले हैं इसके टोटल आपके रहने वाले हैं नाइन हंड्रेड मार्क्स रिटर्न के। उसके बाद एसएससी टेस्ट इंटरव्यू के आपके नाइन हंड्रेड ही रहने वाले हैं, तो टोटल आपका एटीन एटीन हंड्रेड आपके मार्क्स हो जाएंगे, ठीक है। The papers in all the subject will consist of objective objective type आपका क्या रहने वाला है? ऑब्जेक्टिव टाइप ही रहने वाला है। The question paper test booklets of mathematics and art test will be bilingual and Hindi as well as English. आपको हिंदी और इंग्लिश में मिलेगा मैथमेटिक्स और जनरल एबिलिटी टेस्ट का, ठीक है। In the question paper where necessary question में involve system weights and measure will be set candidates right on hand syllabus. उसके बाद ये आपका सिलेबस अलजेब्रा है, इसमें सब कुछ बताया कि आपका क्या क्या सिलेबस रहने वाला है। एबिलिटी में जनरल इंग्लिश है, जनरल नॉलेज भी है, जनरल नॉलेज 400 मार्क्स की है आपकी, 400 मार्क्स की। इसमें आपका क्या क्या कंक्लूड होने वाला है। इसमें जनरल इंग्लिश आपकी 200 मार्क्स की है, ठीक है। मैथमेटिक्स ऑलरेडी बताए थे, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इसमें आपकी जनरल साइंस है, हिस्ट्री फ्रीडम मूवमेंट है, जियोग्राफी है, करंट इवेंट्स है, नोट इंटेलिजेंस है, पर्सनालिटी टेस्ट ये एसएसबी का होने वाला है आपका। आ, इन्होंने ए टू सब कुछ बताया है, आप इसको डिटेल में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है।
सिलेबस को डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है अगर आप इसके लिए एग्ज़ाम को सीरियस होके पढ़ रहे हैं, ठीक है। इतना मैं मानता हूँ कि अगर इस वीडियो को आप देख रहे हो तो आप में आग है कुछ करने की, अदरवाइज़ आप जहाँ तक वीडियो में नहीं पहुँचते, ठीक है। आ, हमारा काम है सिर्फ आपको गाइड करना, बाकी काम आपका है, आपने अपने वे से करना है, कैसे मर्जी करना है। जो काम जो आ, कुछ करना जानते हैं वो रास्ते आ, खुद आ, खुद बनाना जानते हैं, ठीक है। आ, तो यही था इस वीडियो के माध्यम से। I hope कि कम से कम एक शेयर तो बनता ही है, आ, इतनी मेहनत की आपके लिए। और कोई भी डाउट्स होगा कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और आ, ओके, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, तब तक के लिए आ, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। Thanks for watching video, thank you.